Hello everyone, welcome to Carewell classes. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं अबाउट general pharmacology MCQ's, जो कि PYQs रहेंगे previous year questions from the topic pharmacokinetics. Basic topic है फार्माकोलॉजी का। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने वीडियो हमारी प्रीवियस Videos नहीं देखी है तो प्लीज़ प्रीवियस Videos भी ज़रूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। एंड एक और बात, Carewell classes पे हम carewellclasses डॉट कॉम पे हम काफ़ी सारे MCQs डेली अपलोड कर रहे हैं एंड स्पीड भी बढ़ाने वाले हैं MCQs को अपलोड करने की। सो आप वहां जाके अपने MCQs को दे सकते दे सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को नाप सकते हैं कि आप प्रिपरेशन किस तरीके से हो रही है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं with our first question for the day, that is drug transport that requires no energy. ऐसा कौन सा ड्रग ट्रांसपोर्ट है जिसको किसी भी तरीके की एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं है? एनर्जी से आप सिंपली ये समझ सकते हो हमें क्या चाहिए होगा। यहाँ पे हमें चाहिए होगा एनर्जी से एटीपी। हमारी बॉडी में एटीपी देती है एनर्जी। तो हमारा पास ऑप्शन है passive diffusion, facilitated transport, active transport और एंडोसाइटोसिस। आंसर है हमारे पास पैसिव डिफ्यूजन। क्यों है पैसिव डिफ्यूजन, चलिए देखते हैं। देखिए, ड्रग ट्रांसपोर्ट मतलब साइट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन से सेल के अंदर आना। आपने दवाई ली, दवाई आपके पेट के अंदर जाती है, पेट के पेट में जाके डिसोल्यूट डिसइंटीग्रेट होगी, डिसोल्यूट होगी और उसके बाद आपके सेल्स के अंदर आती है। अब सेल के अंदर आकर वो अब्जॉर्ब हो रही है, मतलब कि ये ड्रग ट्रांसपोर्ट हो रहा है। अब ड्रग ट्रांसपोर्ट के कई सारे टाइप्स है, active, passive, facilitated, filtration and endocytosis. देखिए जी, कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, ज़रूरी नहीं है कि आप हार्ड वर्क ही करो, हार्ड वर्क भी ज़रूरी है, स्मार्ट वर्क भी ज़रूरी है। तो आपको इन सब में ना एक चीज़ कॉमन होती है, मेन पॉइंट, कि इन सब का मेन पॉइंट क्या हो सकता है। मेन पॉइंट ये है सारे। एक्टिव में क्या है, एनर्जी चाहिए, जिनसे कि अब क्या है कि इन मेन पॉइंट्स को लिखने का यहाँ ये रीज़न है कि इन्हीं से हमारे पास क्वेश्चन में आइडेंटिफिकेशन हो जाएगी। जो मैं बोलता हूँ ना कि क्वेश्चन को इजीली आप क्वेश्चन में ही हिंट ढूंढ सकते हो इजीली, वो इन्हीं चीज़ों से ढूंढते हो जो कि मेन पॉइंट्स होते हैं। जैसे कि एक्टिव ट्रांसपोर्ट में रिक्वायर्स एनर्जी, पैसिव ट्रांसपोर्ट में रिक्वायर्स नो एनर्जी, जो कि क्वेश्चन में भी डायरेक्टली लिखा गया था। फैसिलिटेटेड में कैरियर की ज़रूरत होती है लेकिन एनर्जी नहीं, मतलब कि आप एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, आपके पास एक बैग है, ठीक है, बैग आपकी समझ लीजिए ड्रग है, आप एक कमरे से दूसरे कमरे में जा रहे हो, उस बैग को आपने एक कमरे से दूसरे कमरे में रखना है, तो आप उसको उठा कर रखोगे, तो इसका मतलब है कि आप एक कैरियर का काम कर रहे हो ड्रग मॉलिक्यूल को एक जगह से दूसरी जगह पटकने में, उसे बोलते हैं फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट। फिल्ट्रेशन का मतलब चाय छानी होगी, चाय बनाते हो सब, कि सारे ही निकम्मे हो? चाय तो बनाते होगे ना, माता रानी की अपनी हेल्प तो करते होगे ना। तो जब चाय बनाते हैं हम चाय से चाय पत्ती छानते हैं जब हम चाय डालते हैं कप के अंदर। सिंपल हमारी ड्रग ट्रांसपोर्ट में भी होता है। हमारी जो सेल वॉल होती है ना, ये देखिए ऐसे होती है कुछ, उसमें बीच में गैप जंक्शंस होते हैं। ये हमारे सेल वॉल में गैप जंक्शंस होते हैं। ये जो गैप जंक्शंस होते हैं इनके बीच से जब ड्रग सेल के अंदर आ जाती है उसे हम फिल्ट्रेशन प्रोसेस कहते हैं। ज़्यादातर हाइड्रोफिलिक ड्रग्स हमारी इसी प्रोसेस से आती है। एक और चीज़, 90% ड्रग हमारी पैसिव डिफ्यूजन से ही काम करती है, अब्जॉर्ब होती है। नेक्स्ट है एंडोसाइटोसिस, जिसे हम सेल ईटिंग या सेल ड्रिंकिंग कहते हैं। सेल ईटिंग तो फैगोसाइटोसिस, सेल ड्रिंकिंग तो पिनोसाइटोसिस, जिसमें कि हमारी जो सेल मेम्ब्रेन है क्या बनाती है, एक वेसिकल बनाती है। वेसिकल मतलब एक कोट बनाती है हमारे ड्रग के आसपास। जैसे कि आप अमीबा अपना खाना लेता है वैसे ही ये अपनी ड्रग को इनगल्फ कर देती है अपने अंदर। तो एक क्वेश्चन से हम कितने क्वेश्चंस को देख सकते हैं यहाँ पे। देखिए एक एक्सप्लेनेशन से ही हमने पांच क्वेश्चन देख लिए। 90% ड्रग कहाँ से एब्जॉर्ब होती है, फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट क्या होता है, फिल्ट्रेशन प्रोसेस क्या होता है, सेल ईटिंग सेल ड्रिंकिंग क्या होती है। पांच क्वेश्चन बन गए एक से। सो आप देख सकते हो ना कितना इंपॉर्टेंट है एक्सप्लेनेशन भी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, weakly acidic drugs are absorbed in. दवाई ले रहे हो, वीकली एसिडिक होगी या वीकली बेसिक होगी, क्योंकि HCl मुंह में डालोगे तो जलोगे ही या मर ही जाओगे, इसलिए वीकली एसिडिक ड्रग्स हमारी मैक्सिमम ड्रग्स वीकली एसिडिक होती है या वीकली बेसिक होती है। ऑप्शंस पे ध्यान दो और अपना आंसर दो। आंसर है हमारे पास स्टमक। क्यों है स्टमक, चलिए देखते हैं। इधर देखो बोर्ड खाली है, कोई बात नहीं है, लेकिन अभी बहुत कुछ आने वाला है बोर्ड पे। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि कंडीशंस क्या है किसी भी ड्रग को अब्जॉर्ब होने की। अब्जॉर्ब होने की क्या क्या कंडीशन है। ड्रग को अनआयनाइज्ड होना पड़ेगा, अनचेंज्ड होना पड़ेगा। अगर ये दोनों हो जाती है तो ड्रग क्या हो जाएगी, हाइड्रोफिलिक, वाटर लविंग। और जो हमारी सेल वॉल है वो किससे बनी होती है, लिपोप्रोटीन से। अगर लिपोफिलिक रहेगी तभी वो अंदर आ पाएगी, लेकिन अगर वो हाइड्रोफोबिक हो, सॉरी हाइड्रोफिलिक हो गई, वाटर लविंग हो गई ना, तो वो नहीं आ पाएगी सेल के अंदर। तो मेजर यही चीज़ होती है। आपको पता है हम नाइन्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, एक बेसिक रिएक्शन है, एसिड प्लस बेस सॉल्ट बनाता है। जो ये सॉल्ट होता है ना, ये न्यूट्रल मॉलिक्यूल हो जाता है, मतलब कि अपना कोई भी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन नहीं देगा, इसका हमारी बॉडी में कोई रोल नहीं है, हम ड्रग के केस में बात कर रहे हैं। अगर ये न्यूट्रलाइज हो जाता है तो हमारे पास क्या कंडीशंस आ जाती है जो कि ड्रग को अब्जॉर्ब नहीं होने देती है। अगर न्यूट्रलाइज हो जाती है तो ड्रग हमारी आयनाइज्ड हो जाती है, ड्रग का फॉर्म चेंज हो जाता है, और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हाइड्रोफिलिक हो जाती है, जिसके कारण वो सेल के अंदर ही नहीं एंटर कर पाएगी। मेन तो ये स्यापा ही हो गया यहाँ पे। तो अब हमने क्या करना है, क्या समझना है हमने, ये समझना है इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि weakly acidic drugs are absorbed in, अब स्टमक में एसिडिक पीएच है तो एसिड को अगर एसिड में रखेंगे तो वो आयनाइज नहीं होगा, चेंज नहीं होगा और लिपोफिलिक रहेगा, जिसके कारण जो हमारी मैक्सिमम एसिडिक ड्रग्स है या सारी एसिडिक ड्रग्स हमारे कहाँ पे एब्जॉर्ब होती है, हमारे स्टमक में एब्जॉर्ब होती है। और रही बात हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन में, जो कि शिल्पा शेट्टी कहती है ना गुड बैक्टीरिया, जिसे हम हेलिकोबैक्टर पायरोली भी कहते हैं, जो कि हमारे पेप्टिक अल्सर भी कॉज करता है। तो अगर आपने पेप्टिक अल्सर की वीडियो नहीं देखी तो पेप्टिक अल्सर की वीडियो जाके ज़रूर देख सकते हो हमारे दूसरे चैनल पे, और MCQ's को हमारी वेबसाइट पे सॉल्व कर सकते हो। So small intestine basic pH होती है, अगर ड्रग बेसिक है तो हम स्मॉल इंटेस्टाइन में भेजेंगे ताकि वहाँ पे अब्जॉर्ब हो और न्यूट्रलाइज ना हो, क्योंकि अगर हमने स्टमक में भेज दी तो न्यूट्रलाइज हो जाएगी, हाइड्रोफिलिक हो जाएगी। अब इस क्वेश्चन, इस एक्सप्लेनेशन से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, कंडीशन से क्वेश्चन पूछ लेते हैं, स्टमक और स्मॉल इंटेस्टाइन के एग्जाम्पल्स पूछ लेते हैं। जैसे स्टमक का एग्जाम्पल एक बार पूछा था, एस्पिरिन कहाँ पे एब्जॉर्ब होती है, तो वो कहाँ पे एब्जॉर्ब होती है, स्टमक में, क्योंकि वीकली एसिडिक ड्रग है। और क्या क्या चीज़ पूछ सकते हैं कि कंडीशंस not absorbed. तो देखो एक एक्सप्लेनेशन में मतलब एक क्वेश्चन से तीन और क्वेश्चन कर लिए, मतलब हमने अभी तक कितने क्वेश्चंस कर लिए, आठ क्वेश्चंस कर लिए टोटल। देखिए ये होती है स्पीड carewell classes के साथ लगने की। नेक्स्ट है हमारे पास question number three, alcohol elimination. Elimination हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर एलिमिनेशन नहीं रहेगी तो ड्रग बॉडी में रहेगी, ड्रग बॉडी में रहेगी तो ड्रग बैंड बजाएगी बॉडी की। तो alcohol elimination follows zero order, first order, second या थर्ड ऑर्डर। आंसर है हमारे पास जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स। क्यों जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स? देखिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हम वो चीज़ें लाए हैं जो कि इंपॉर्टेंट है जीरो ऑर्डर काइनेटिक के पर्सपेक्टिव से। जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स में जो ड्रग की एलिमिनेशन होती है अमाउंट में वो कांस्टेंट होती है। जैसे अगर आपने ड्रग ली तो पर मिनट वो टू एम जी ही एक्सक्रीट आउट होगी। लेकिन अगर मैं फर्स्ट ऑर्डर की बात करूँ तो वो परसेंटेज के अकॉर्डिंग होती है कि मान लो आपने जितनी भी ड्रग ली वो पर मिनट या पर जो भी आपकी यूनिट है टू परसेंट ही एक्सक्रीट आउट होगी। अगर मैं जीरो ऑर्डर की बात करूँ तो इसमें जो हमारा क्या है, rate rate of elimination constant है। देखिए रेट ऑफ एलिमिनेशन हमारे पास कांस्टेंट है, हमारे पास कांस्टेंट अमाउंट ड्रग एलिमिनेट हो रही है और जो प्लाज्मा कंसंट्रेशन होती है, ये याद रखना है, प्लाज्मा कंसंट्रेशन होती है वो क्लियरेंस के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। क्वेश्चन कहाँ कहाँ से पूछे जा सकते हैं? सबसे पहला क्वेश्चन तो जो आपने देख ही लिया। दूसरा क्वेश्चन की rate of elimination is constant in zero order kinetics, constant amount of drug is eliminated in zero order kinetics. ये वाली इक्वेशन दे देंगे और बोलेंगे कौन identify the order of drug elimination, तो होगा जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स। ग्राफ से क्वेश्चन पूछेंगे, अगर स्टीप लाइन है, स्ट्रेट लाइन ग्राफ है तो वो जीरो ऑर्डर काइनेटिक्स है, अगर कर्व में आ रहा है तो वो होगा फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स। देखो फिर से चार क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन में।
तो I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ आ रहा होगा, वीडियो समझ आ रही है, अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक भी जरूर करना, हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियोस लेके आए। नेक्स्ट है question number four, following are the causes of low bioavailability. Terms को पता होना चाहिए, टर्म्स क्लियर होनी चाहिए। जैसे बायोअवेलेबिलिटी का क्या मतलब है, बायोलॉजिकली हमारी बॉडी में ड्रग कितनी अवेलेबल है। Low first pass metabolism, decreased absorption, IV route या हाई सॉल्युबिलिटी। आंसर है हमारे पास डिक्रीज्ड अब्जॉर्प्शन। क्यों है डिक्रीज्ड अब्जॉर्प्शन, चलिए देखते हैं। देखो बायोअवेलेबिलिटी, जैसे मैंने बोला biologically availability of drug in the body. आपने इंजेक्शन तो सबको लगा होगा ना, मुझे तो बहुत लगे हुए हैं इंजेक्शन। तो जब इंजेक्शन लगता है आईवी रूट से, सीधा हमारी वेन्स में जाती है जब ड्रग, तो पाँच एम जी ड्रग है तो वो पाँच एम जी ही जा रही है, मतलब हमारी जो ड्रग है हमारी बॉडी में हंड्रेड परसेंट अवेलेबल है उस टाइम पे, इसलिए हमारी जो बायोअवेलेबिलिटी आईवी रूट की होती है वो हंड्रेड परसेंट होती है। रीजंस क्या है लो बायोअवेलेबिलिटी के? सबसे पहले कि अगर अब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं हो रही है, अगर अब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं हो पाएगी तो हमारी जो ड्रग है वो उसकी बायोअवेलेबिलिटी रेट भी कम होगा। अगर हमारी जो ड्रग है फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म भी कर रही है तो भी हमारी जो बायोअवेलेबिलिटी है वो भी थोड़ा डिक्रीज आउट हो जाएगा। मैं पिछली वीडियो में आई अपोलोजाइज, पिछली वीडियो में मैं फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म को हेपेटिक मेटाबॉलिज्म बोल दिया था मैंने फ्लो फ्लो में, I apologise for that, I am sorry. First pass metabolism pre systemic metabolism होता है एंड हेपेटिक मेटाबॉलिज्म जो लिवर में हमारे पास हो रहा है। एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए एक्सप्लेनेशन मैं सीधा के डी त्रिपाठी से लाया हूँ, यहाँ किसी भी सॉर्ट की कोई भी कंफ्यूजन नहीं करना चाहता हूँ, ताकि आपको ये भी आइडेंटिफाई हो जाए कि बुक से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहीं ऐसा नहीं है कि कोई नए क्वेश्चन पूछ रहे हैं या फिर कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं जो आउट ऑफ सिलेबस हो, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये एक हवा है लोगों के दिमाग में कि अगर हमें कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम पढ़ना है, क्लियर करना है, तो हमें सौ सौ किताबें पढ़नी होगी। जिस दिन आपने एक, एक सब्जेक्ट के लिए दो किताबें या दो से ज़्यादा किताबें यूज़ करने लग गए ना, समझ जाना कि आपका पेपर नहीं होगा क्लियर। क्यों? क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे। ऐसा नहीं है कि किताबें गलत है, नहीं, आप एक जगह पे फोकस करो। दस जगह पे फोकस करने से अच्छा है एक जगह पे फोकस करके अपना हंड्रेड परसेंट दो, ताकि रिजल्ट में थाउजेंड परसेंट आपको मिले। ठीक है, तो आगे एक और क्वेश्चन है जिसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ के आपके पास लाया जाता है GPAT में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, following are the phase one metabolic reactions except. ऐसे क्वेश्चंस को ना थोड़ा सा जल्दबाजी में नहीं पढ़ना होता है, एक्साइटमेंट में हम एक्सेप्ट एक्सेप्ट भूल जाते हैं। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनमें से कौन सी फेज वन मेटाबॉलिक रिएक्शन है, मेटाबॉलिक रिएक्शन नहीं है, ऑक्सीडेशन, रिडक्शन, हाइड्रोलिसिस या ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन। आंसर है हमारे पास ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन। क्यों है ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन देखते हैं। ड्रग मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है कि ड्रग का अब इनएक्टिवेट होना, मतलब कि जो हम पहले पिछले गाथाएं पढ़ रहे थे, जो हमारी ड्रग, देखिए मेटाबॉलिज्म सबसे पहले लिवर में होता है, बेसिक ऑर्गन है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन है ड्रग मेटाबॉलिज्म की। ये जो हम बेसिक गाथा हम पढ़ रहे हैं कब से कि लिपिड सॉल्युबल होनी चाहिए, अनआयनाइज्ड होनी चाहिए, अनचेंज्ड होनी चाहिए, जब इसका काम है, अब लिवर का काम है इस ड्रग को वाटर सॉल्युबल, आयनाइज्ड और चेंज फॉर्म में कन्वर्ट करना, ताकि हमारी ड्रग एक्सक्रीशन के लिए तैयार हो जाए। ड्रग एक्सक्रीट होगी तभी हमारी बॉडी के लिए फ़ायदा है। अब हम लिवर में मेटाबॉलिज्म करवाते हैं, हमारी बॉडी मेटाबॉलिज्म करवाती है, वेरियस एंजाइम्स लगती है। हम एंजाइम्स पे अभी नहीं जाएंगे, मैं सीधा रिएक्शंस के बारे में करता हूँ। रिएक्शंस है हमारे पास phase one, phase two. Phase one reaction हमारी क्या होती है, नॉन सिंथेटिक रिएक्शन, और फेज टू रिएक्शंस हमारी सिंथेटिक रिएक्शंस होती है। हमारी ड्रग आई वो फेज वन रिएक्शन में फॉलो थ्रू होती है, फिर वो इनएक्टिवेट होती है और एक्सक्रीशन प्रोसेस में चली जाती है। लेकिन कुछ ड्रग्स होती है जो इनएक्टिवेट होकर डायरेक्ट एक्सक्रीशन में नहीं जाती, वो फेज टू रिएक्शन में चली जाती है, ताकि वो और पोलर हो सके। और जितनी ज़्यादा पोलर हो गई उतनी ज़्यादा उसकी एलिमिनेशन अच्छी हो गई, एलिमिनेशन उतनी फास्ट होगी, उतनी रेडीली होगी। और फेज टू से निकलने के बाद तब जाके वो एक्सक्रीट आउट होती है। अब यहाँ पे हमें समझना है कि फेज वन रिएक्शंस कौन कौन सी होती है। फेज वन होती है oxidation, reduction, cyclization, hydrolysis and decyclization. आप सब में देख सकते हैं कि हमारे जो मॉलिक्यूल्स है, हमारी जो ड्रग है, उसको हम वाटर सॉल्युबल में कन्वर्ट कर रहे हैं, आयनाइज्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं। और फेज टू रिएक्शन होती है glucuronide conjugation, glycine conjugation, glutathione conjugation, acetylation, methylation and sulphate conjugation. अरे बाप रे बाप, इतनी सारी रिएक्शंस को सर याद कैसे करेंगे भैया, मेरे को ये तो बताओ। तो भैया जी आपको ट्रिक लेके आए हैं हम। ट्रिक है हमारे पास फेज वन को याद करने की है orchard, oxidation, reduction, cyclization, hydrolysis and decyclization. और फेज टू को याद करने की है three G mask, three G, three G से ग्लूटा, ग्लूकोरोनाइड, ग्लाइसिन, ग्लूटाथायोन, और मास्क से एम से मिथाइलेशन, ए से एसिटाइलेशन, एस से सल्फेट और सी से कॉन्जुगेशन, सल्फेट कॉन्जुगेशन। स्पेलिंग मुझे पता है मास्क की गलत है, लेकिन ट्रिक ऐसी होती है। ट्रिक्स का मतलब ये है कि ना उसका कोई सिर हो ना कोई उसका पैर हो, बस आपको समझ में आनी चाहिए, आपको मेमोराइज होनी चाहिए वो चीज़। यहाँ पे मास्क के स्पेलिंग मुझे पता है, मेरा मास्क थ्री जी है, मेरा मास्क मॉडिफाइड वर्जन का है। तो I hope drug metabolism आपको समझ आया होगा यहाँ से और इजी लगा होगा। एंड इस ट्रिक को रिमेंबर करोगे तो कभी ऐसे क्वेश्चंस को कभी भी आप भूल नहीं पाओगे। अब इनमें से ही हमारे पास कई सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि फेज वन रिएक्शन कौन सी है, फेज टू रिएक्शन कौन सी है।
इस एक्सप्लेनेशन से ही आप देख सकते हो कम से कम सात आठ दस क्वेश्चन तो यहीं से बन रहे हैं। तो मैं इतनी नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। सो, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे ही आता हूँ direct. Question number six, drug elimination by molecular rearrangement, glomerular filtration, reabsorption, Hofmann elimination, all of these. Answer है हॉफमैन एलिमिनेशन। क्यों है हॉफमैन एलिमिनेशन? देखिए सबसे पहले किडनी मेजर ऑर्गन है बॉडी में ड्रग ड्रग एलिमिनेशन करवाने का। अदर फॉर्म से कैसे निकलती है हमारी ड्रग बॉडी से, जैसे सलाइवा हो गया, टीयर्स हो गया, ब्रेस्ट मिल्क हो गया, स्वेट या बाइल के थ्रू। अब मैंने अपनी हमारी पिछली वीडियो में बाइल एक्सक्रीशन के लिए एक ड्रग बताई थी, कमेंट्स में ज़रूर बताना कि वो कौन सी ड्रग है। सो हॉफमैन एलिमिनेशन में हम बेसिकली क्या करते हैं, मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट, मतलब कि हमारी जो ड्रग है उसके मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर को और ज़्यादा पोलर करते हैं, मतलब कि हाइड्रोलिसिस करते हैं, उसको और ज़्यादा ब्रेक डाउन करते हैं ताकि रेडीली अब्जॉर्प्शन सॉरी एलिमिनेशन हो, हमारी ड्रग की रेडीली एलिमिनेशन हो। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे कैसे पूछे जा सकते हैं इसके थ्रू, मेनली कौन कौन से ऑर्गन इन्वॉल्व है और कौन से यूरिन के अलावा और कौन से प्रोसेस के थ्रू हमारी जो ड्रग है वो सॉरी फॉर्म के थ्रू हमारी ड्रग एक्सक्रीट आउट हो सकती है बॉडी की। एंड हॉफमैन एलिमिनेशन में पीवाईक्यू है 2015 का कि हॉफमैन एलिमिनेशन में मॉलिक्यूलर रीअरेंजमेंट किस प्रोसेस के थ्रू होती है, वो है हाइड्रोलिसिस, मतलब कि हम हाइड्रोलाइसिस करते हैं हमारी ड्रग की ताकि वो और ज़्यादा पोलर पोलर हो जाए, पोलैरिटी इंक्रीज करने के लिए। एग्जाम्पल है एट्राक्यूरियम ड्रग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seven, sorry for this, this is question number seven, drug transport that requires carrier but not energy. पहले क्वेश्चन में ही मैंने बता दिया, ये तो आपको आना ही चाहिए, that is facilitated transport. अब मैंने थोड़े से पिछले क्वेश्चन में बताया था कि आपको मैं बताऊंगा कि किस तरीके से बुक से क्वेश्चन पूछा जाता है। बोर्ड खाली नहीं है, ध्यान से देखो। ये मैं केडीटी से डायरेक्ट डेफिनेशन एंड डायरेक्ट आपके पास क्या लेके आया हूँ, डायग्राम। देखिए फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट में हमारे पास मैंने डेफिनेशन पहले ही बता दी है, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा यहाँ पे, मैंने पहले बता दिया है। सो, आपको मैं यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि केडी त्रिपाठी से ही अगर आप पढ़ के जाते हो, अगर आप केडी त्रिपाठी से ही अपनी प्रिपरेशन करके जाते हो तो क्वेश्चन आपको वहीं से पूछे जाते हैं। अगर आप रैंगेंडेल से पढ़ के जाओगे तो क्वेश्चन आपको वहीं से पूछे जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि GPAT ने या फिर एनटीए ने इनको पैसे दिए कि कि बुक्स ने इन्हें पैसे दिए कि तुम यहीं से क्वेश्चन डालो या जो भी है, नहीं, जो भी आप पढ़ते हो क्वेश्चन वहीं से आते हैं। अगर आपने थोरोली पढ़ा है, अगर आपने अपना दिमाग लगा के पढ़ा है, रट्टे लगा के पढ़ा है ना, तो आप चाहे केडीटी ले लो चाहे इससे भी बेस्ट बुक ले लो, मेरे को नहीं लगता केडीटी से फार्माकोलॉजी के लिए बेस्ट बुक कोई और हो सकती है।
आप कर ही नहीं पाओगे अगर रट्टे मार के करते हो। मैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात कर रहा हूँ यहाँ पर, सो प्लीज़ कोई भी हेट नहीं फैलाएगा। हो सकता है वो वन परसेंट हो, लेकिन यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं कि फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट से डायरेक्ट क्वेश्चन है और ये पीवाईक्यू है, ये मैंने अपने आप भी नहीं बनाया क्वेश्चन, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। सो, मैं आपको इस इस क्वेश्चन से यही समझाना चाहता हूँ कि अगर आप जो भी बुक पढ़ रहे हो उसको थॉरोली पढ़ो, क्योंकि क्वेश्चन फिर ऐसा लगता है कि वहीं से पूछे जाए, कहीं भी बाहर से नहीं पूछे जाते। जो ये इतने सारे ऑथर्स है, ये एक बहुत ही स्किल्ड और एक्सपीरियंस पर्सन इंडिविजुअल्स है। सो, हमें इन्हें रिस्पेक्ट करना चाहिए और हमें अपनी बुक्स की भी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हर चीज़ को आपको रेडीली नहीं दे सकते, कुछ मेहनत आपको भी करनी पड़ती है और करनी पड़ेगी। लाइफ में कुछ चाहिए तो मेहनत करना ही पड़ता है, मेहनत के बिना नहीं मिलता कुछ भी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number eight, that is which of the following is an enzyme inducer. Telegram group join नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना। कल एक क्वेश्चन डाला था एंजाइम इंड्यूसर के बारे में। इनमें से कौन सी ड्रग्स एंजाइम इंड्यूसर है? ग्रीशियोफुल्विन। क्यों है ग्रीशियोफुल्विन देखते हैं एक्सप्लेनेशन में। अगर मैं, मैं आपको बताऊं, लिवर क्या करता है? Drug metabolism. अब लिवर में मैंने बताया था क्या प्रेजेंट है, लिवर में सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं जिन्हें हम हेपेटोसाइट्स बोलते हैं। अब हेपेटोसाइट्स में हमारे कई सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे माइक्रोसोमल एंजाइम्स और non microsomal enzymes. Microsomal enzymes smooth endoplasmic reticulum में प्रेजेंट होती है और नॉन माइक्रो माइक्रोसोमल एंजाइम्स हमारी कहाँ पे प्रेजेंट होती है? साइटोप्लाज्म में और माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में। अब इनका काम क्या है? एंजाइम इंड्यूसर और एंजाइम इनहिबिटर का काम क्या है? एंजाइम इंड्यूसर मतलब कि इन एंजाइम्स जो माइक्रोसोमल और नॉन माइक्रोसोमल एंजाइम्स है इनकी एक्टिविटी को इंक्रीज करना, और एंजाइम इनहिबिटर का काम है इनकी एक्टिविटी को सप्रेस करना या रोकना या डिक्रीज कर देना। इसे बोलते हैं एंजाइम इनहिबिटर और एंजाइम इंड्यूसर। इंड्यूस मतलब कि प्रोड्यूस करना या उसकी एक्टिविटी को बढ़ाना, इनहिबिट एक्टिविटी को डिक्रीज करना या पूरी तरीके से ब्लॉक करना। अब ड्रग्स को कैसे याद करें कि कौन सी ड्रग एंजाइम इनहिबिटर है, कौन सी ड्रग एंजाइम इंड्यूसर है। क्वेश्चन था इंड्यूसर से, तो इंड्यूसर पे हमने एक ट्रिक बनाई है। Griseofulvin, glucocorticoids, phenytoin, phenylbutazone, alcohol, rifampin and smoking. बोला जाता है ना कि ज़्यादातर अल्कोहल पीने से लिवर डैमेज हो जाता है, लिवर फेलियर होता है। तो वो क्यों होता है? क्योंकि अल्कोहल एंजाइम इंडक्शन करता है कि कोई भी चीज़ बॉडी के लिए ज़्यादा हानिकारक है, कम भी हानिकारक है, एक लेवल में लेके चलना पड़ता है बॉडी के लिए। तो इसके लिए वो उतने में नहीं जाऊंगा, सिंपल ये ड्रग्स है और सिंपल एक ट्रिक है टू जी पेरिस। आप भी बोलोगे सर को थ्री जी टू जी से बड़ा प्यार है, पर क्या करूँ, ट्रिकी मैं ऐसी बनाता हूँ कि जिसका ना कोई सिर है ना कोई पैर है। टू जी पेरिस से हम कर सकते हैं, two G griseofulvin glucocorticoids, Paris P for phenytoin, P for phenylbutazone, A for alcohol, R I for rifampin जो कि एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है, आइसोनियाजाइड के साथ दी जाती है, एंड स्मोकिंग, स्मोकिंग से भी लिवर डैमेज हो सकता है। सो I hope अगर ये ट्रिक अच्छी लगी तो ज़रूर बताना यार, बहुत मेहनत से ट्रिक्स बनाते हैं आपके लिए। नेक्स्ट है हमारे पास question number nine, pro drug is, इनमें से कौन सी प्रो ड्रग है? लीवोडोपा। क्यों है लीवोडोपा, चलिए देखते हैं। देखिए प्रो ड्रग का डेफिनेशन सबसे पहले हमें समझना है। Defined as inactive drug from where administer from which when administered converts to active form to produce action. अब मैंने पिछले में बताया था कि ड्रग हमारी इनएक्टिव हो जाती है, तो कुछ ड्रग्स होती है ना, जैसे कि मैं सल्फोनामाइड्स की बात करते हैं। सल्फोनामाइड में सल्फासालाजीन है हमारे पास, जो कि फाइव अमाइनो सैलिसिलिक एसिड और सल्फा पायरिडीन में कन्वर्ट हो जाती है। अब जो ये प्रो ड्रग है, अब सल्फासालाजीन की प्रो ड्रग थी फाइव अमाइनो सैलिसिलिक एसिड, मतलब जो सल्फासालाजीन है वो अपना एक्शन नहीं प्रोड्यूस करेगी, जो उसकी जो एक्टिव मेटाबोलाइट है, जो उसके जो मेटाबोलाइट्स है, कौन सा है, फाइव अमाइनो सैलिसिलिक एसिड और सल्फा पायराजी, सल्फा पायराजीन। ये सल्फा पायराजीन हम किस में यूज़ कर सकते हैं, मलेरिया ट्रीटमेंट में और भी कई चीज़ों में यूज़ करते हैं। सो, ये ये चीज़ हमारी अब एक्शन प्रोड्यूस करेगी। जैसे कि हम बात करें डोपामिन की, पार्किंसन की ट्रीटमेंट में हम डोपामिन देते हैं। ये देखिए किस तरीके से हम बेवकूफ़ बनाते हैं हमारे ब्रेन को। ये हमारा ब्रेन है, ये ब्रेन बोल रहे हैं देखो ये तो लीवोडोपा है, ये तो डोपामिन नहीं है, ये डोपामिन नहीं है। डोपामिन ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर सकता, लेकिन लीवोडोपा कर सकता है। तो लीवोडोपा जब ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करता है, ब्रेन में जाता है, लीवोडोपा कन्वर्ट हो जाता है किसमें, डोपामिन में। तो मतलब हमने लीवोडोपा हमारी मेजर ड्रग थी और डोपामिन हमारे पास क्या थी, इसकी प्रो ड्रग थी, जो कि हमारी एक्शन प्रोड्यूस करेगी। I hope pro drug का आपको कंसेप्ट यहाँ पे समझ आया होगा और इस मीम से भी आपको पसंद आया होगा। तो चलो नेक्स्ट है हमारे पास question number ten, that is which of the all of the following drugs undergo hepatic metabolism except. मतलब ऐसी कौन सी ड्रग्स है जो हेपेटिक मेटाबॉलिज्म नहीं करती है, वो है बेंजाइल पेनिसिलिन, जिसे हम पेनिसिलिन जी बोलते हैं या सिंपल पेनिसिलिन, ऑब्टेन्ड फॉर पिछली वीडियोस में करवाया है। <laughs> नेक्स्ट है हमारे पास, सॉरी एक्सप्लेनेशन है इसकी, कंडीशंस क्या है अगर किसी ड्रग को हेपेटिक मेटाबॉलिज्म में आना है। सिंपल है कि वो जीआईटी से डिस्ट्रॉय नहीं होनी चाहिए। हमारी पेनिसिलिन क्या है, जीआईटी में डिस्ट्रॉय हो जाती है, अनचेंज नहीं होनी चाहिए। अगर जीआईटी में डिस्ट्रॉय होगी तो चेंज भी तो हो जाएगी, अनआयनाइज्ड लिपोफिलिक, जो कि बेसिक चीज़ है अगर किसी भी ड्रग को हेपेटिक मेटाबॉलिज्म प्रोड्यूस करना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। काफ़ी मेहनत लगती है वीडियोस बनाने में और आपके लिए ऐसे MCQs लाने में, लेकिन अच्छा भी लगता है, पसंद भी आता है जब लोग thank you बोलते हैं। सो I hope आपको वीडियोस अच्छी लगी होगी, एंड वीडियोस अच्छी लगी तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और carewellclasses dot com पे जाकर मज़े से अपने टेस्ट दो और मज़ा नहीं लाइफ जियो। Thank you so much.